का आ ंअप हलो स्टुवाँट्स यसार्गिट्ना आजना लेक्चर मा आपड़े वात करवाना चीये लोड नू पर उल्लेडी स्टार कनेक्षन ही से वात करेड़े दीजिए और अपकंश करेली देज बरब टो अविज रिते लूड़नी पूलोडने पन, ale सब्सक्राइलों करें चाहएं चोई गश्यक्राइद द्यास चिकर उसाऀए सब्सक्राइब जो तो नहों छोड़ी तिन क्लाइव टैला सूझे तो चेया बिच्छाइअ भूमी भर्ली आगला पी प्रसुम छोई कि यह और सो चिए अश्य रिस्ट कंशा अन outta चे पन रजिस्टन्स बरबर दरेक फेज मां सु करिए एक एक रजिस्टन्स कनेक करेला चावी रिते बरबर तो आ रिते पन तम्हें लोडने कने करी सको जो एवीज रिते अहीं जो तो केके बीजी सरक्रिट छे एनी अंदर अपड़ी पासे एक फेज नी अंदर सुझे आर छे अने L छे B जा मां पार छे एल छे 3 फेस मां पॉरी चे आपने L कनेक करेलो जी इवी जली ते त्रिजी सरक्रिट छे एनी अंदर सु करेलो जे तो केके आर अने C ल कनेक करेला जे बरबर नहीं पान सेम आलो पंसेम तो आवी रिते ता लोड बरबर सूंचे बैलेंक्ट लोड इड़नें गए टना समक्षिंद्र नो जो डरेक्ट फेस्टल नो इन नों इंपीडंस एले के Z1 आपने R राक्ये तो ZR पची अब B राक्ये तो ZB आने A चे यी Y छे तो ZY जो आ त्रणे रजिस्टंस इंपीडंस ZR इसकी टो ZB इसकी त्रणे फेज़ों इंपीडंस सरको थाई है तो यौनों नाम आप सो बैलेंस ड्लोड वरबर बैलेंस लोड एले सुथ तो कि दर एक फेज़ों इंपीडंस अने पावर फेक्टर सरको हो वो जो यी बहुद बहुद सिंबल डेफिनेशन चे आमा काई नहीं न थी बरबर हवे बैलेंस लोड थाई क्यों हवे सू था है तो के के धारों के तमने आविरीत एक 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 जामपल आपी दीदू के स्टार मा आविरीत लोड कनेक्टेट छे तो अवे सू त्रने त्रोन फेज माटे गणतरी करवान चे बाकी ना बे फेज तो के वाजे से मच चे बरबर बैलेंस लोड नो मतलब बजी चे के बदानों इंपीडंस के होजे सरक होजे बरबर तो आवस्तु याद राखवानी चे के जो बैलेंस लोड होए तो आपड़े कल्कुलेशन से ना मटे करूँ पड़ से कोई पड़ एक फेज माटे बरबर हवे आ टाइमनोस मावे तो सू करवान तो के कि आपड्ये ना दाख लाधा सेकंड चैप्टर माँ बस इजरी ते आपड़े सॉल करवानु जे ख्यालागयो सू करवानु जे बैलेंस लोड चे ले कोई पन एकज फेज निवाद करवानी जे बरबर इले आपड़ो सुधा से अडलू थाई जासे खाली सर्किट अने पच्छी सू थाए तो केके रजिस्टन सारे सू कनेक कर लो सू करवानु तो के आपड़ों सपोस के यह ने सी बैन बनने चे नें डिस्टन स पहंट चे तो जड़ पार फेस पील फेस तो सूदा रूट ऑर स्क्वेर प्लस एक्सल मैंस एकसी स्क्वेर आगड़ जीरी ते करें तू इस समथा से बरबर पचिए गड़ जाहिए तो अवे आपड़ी पासे equation छे के e line is equal to root 3 e phase अवे आमाथी तमने जे आपेल वो ए प्रमाने तमें calculation करी सको जो एविद देख current phase नो गोतो होए तो e p upon z p आने cos phi is equal to r upon z p बहुँ easy छे आपड़े आगर कोई नवी formula नती खाली बेज formula नवी आऊसे कई तो के के star connection छे एले सू था e line is equal to root 3 e phase अने बिजू सू था से तो के के line current is equal to phase current आप बे नव equation छे बिजू काई छेज नहीं हमा बरबर हवे आपड़े आपड़े आउपर आधारित एक sum जो हिए यह तमने दाखला मा सू कीदू छे तो केके एक 3 phase load छे एने star मा जोड़वा हमा आगे छे बरबर हेले कि आपड़े कि खोवपड़ी की star connection छे तेने 400 वॉल्ट 3 phase 50 हर्ज नो supply आप्यो छे बरबर हवे दरेक phase मा सू छे दरेक phase निवात करे छे वीस ओमनो रजिस्टन्स से लेके आर आपे लो छे अने इनी साथ चे बस्तों ने पचास मिली हैंडी नो सुआ पिलू छे इंडक्टर आपे लू छे बरबर यहनों मतलब सूत जो के आर छे इनी साथ सीलीज मा सू छे एल यहले हवया कई सर्कृट नो दाख लो था से तो किके सीरीज आरेल सर्कृट नो सम्द ही जासे बीजू कहां छे नहीं बरबर पची आगड़ जाए तो सुख यह अपने फाइंड सू करोनों छे तो किके लाइन वोल्टेज फेज वोल्टेज फेज करंट लाइन करंट पावर फेक्टर एक्टिव रियक्टिव अने एपेरेंट पावर बद्द नी डैरेक्ट फॉर्मिलाच छे कहीं चेंज आओ तो नथी बीजे एक वस्तू आनी अंदर जो तमने तमारा दाखला मा लखेलू न होय बरबर तो आनी अंदर तमारे द्यान सू राखवानू छे आपड़े स्टार्ट क्यां दी कर सूं तो कि आपनने लाइ आपड़े लू न होय बरबर तो जे आपेला छे एल्लेके इंहें 400 आपेला चे तो 400 आपेला चे लाइन वॉल्टेज लाइन वोल्टेज आच्छे एव धारी ने आपड़े दाखलो चालू गरवानू बरबर जे क्या ला वयो बरबर एंदोब पुछ यह लाइन वोल्टेज यह फेज गोतवानौ तमने लाइन वोल्टेज अपने शूह लाइन वोल्टेज यह तो आपड़े-पास से आपने खबर चैया स्टार कनेक्शन चे तो सू थासे तो के के V line is equal to root 3 V phase आपने अटली खबर जे अपड़ी पासे line voltage छे अपने phase voltage गोतु आनों छे तो सू थासे V phase is equal to V line upon root 3 बरबर तो ये 4 V line तो आपने खबर जे के ला 400 400 आपन सू ते जासे root 3 बहुँ सिंपल जे आरीते तमने सू मढ़ी जासे phase voltage पर मढ़ी जासे तो आपने मढ़ी काई line voltage अने phase voltage हवे आपने गोतु आनों छे line current अने phase current तो हवे पहला current find करो जेते नॉर्माली current हो तो ये नहां मढ़े सू जो वे तो क्यों वोल्टेज जो है आने आपने impedance जो है आपड़े एक phase नो impedance गोती लए अंडर root r² प्लास xl² एले impedance पन मढ़ी गयो बरबर हवे इंहां एक वस्तू ध्यान राखवानी छे क्या आपड़े phase current find करो जो तो इंहां सू आउसे phase voltage जाऊ से बरबर इंहां जो बे voltage चे आपड़ी पासे एक phase voltage अने line voltage तमें सू गोतो जो प आपड़े याद्सू राखवानों जे phase current गोतो जो तो इंहें उपर phase voltage लेवानों जे बसो ने 30.9 नहीं जेड मत आमा काई वान दो छे नहीं तमने current मढ़ी गयो बरबर करो phase current मढ़े वे एक वस्तू सू जो आनी जे तो कि स्टार कनेक्शन जे ले phase ने line current के वाजे सरका जे तो line current ने phase current बे मढ़ी क्या टूटल चार वस्तू आपड़ने मढ़ी गई बरबर हवे power factor निवाद करिए तो power factor is equal to तसू था है तो कि के आर पी एले phase पी एले वी जुगाए ना दी phase चे आर अपवान जेड करिए एले अट लेगिंग लेगिंग शुका म तो कि क्या VLIL cos 5 बरबर हवे रियक्टिव पावर निवाद करिए तो रियक्टिव पावर नोग एक्वेशन चे रूट 3 VLIL sin 5 बरबर रूट 3 VLIL sin 5 हवे आपड़ी पासे sin 5 दो अच्छे नहीं आपड़ी पासे हतू सूं तो के कोस 5 is equal to 0.2469 बरबर ताना उपर थी आपड़ी sin 5 में अड़ू जे तो पहला 5 करी लए तो सू तासे कोस ने आसे लिए ले कोस इन्वर्स 0.246 बरबर अड़ू थी ताना उपरी तमने 5 नी कोई value मढ़ से बरबर जे अन्य इजे 5 नी value मढ़े एन्ने आपड़ी क्या मुकी देशू sin मा मुकी अन्य तमे 5 कर सो यह 5 नी value मढ़ी इमुक सो एल्ले तमने मढ़ से 0.969 sin 5 मढ़ी जो हवे आएक्वेशन मा तमें value मुकी देशू रू VL नी value खबर जे IL नी खबर जे बस तो यह बदा नी value अपड़ी पासे अल्लेडी हाती अन्य एन्नो यूनिट्स हूं तासे VA आमा इवस्तु द्यान राखवानी छे बरबर 22 इजी समचे तमारा एक्जाम मा साथ मार्क माट्या वस्तु बूचा है जे गणी वार बरबर जे तो साथ मार्क आना रोकडा जे